कॉंग्रेस के बरिष्ट नेता दिगवजे सिंग ने यह कहकर न केबल अपने बलकि अपनी पार्टी के लिए भी मुसीबत खड़ी करने का काम किया कि यदि कॉंग्रेस सत्ता में आई तो अनुछिद 370 को बहाल करने पर बिचार किया जाएगा इससे भी खराब बात यह रही कि उन्होंने यह बात इंटरनेट प्लेटफॉर्म किलब हाउस में एक पाकिस्तानी पत्रकार के सबाल के जवाब में कही एक तरह से उन्होंने वही कहा जो पाकिस्तान कहता चला आ रहा है कॉंग्रेसी नेताओं की ऐसी ही बातों के कारड उन पर यह आरोप लगता है कि बे पाकिस्तान की भासा बोलते हैं दिग बिजय सिंग ने अपने बयान को लेकर सफाई देने की जो कोसिस की वह लीपा पोती के अलावा और कुछ नहीं क्योंकि उन्होंने जंबू कस्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने को न केबल दुखद करार दिया बलकि सत्ता में आने पर उसकी बहाली की भी आस जगाई क्या उनके बयान को कॉंग्रेस का अधिकारिक बयान माना जाए यदि इस सवाल का जबाब सामने नहीं आता तो यही माना जाएगा की 370 के बारे में जो बिचार दिख बिजय सिंग के हैं वही कॉंग्रेस के भी बैसे भी यह किसी से छिपा नहीं की कॉंग्रेस को अनुच्छेद 370 हटाया जाना रास नहीं आया था और उसने इसके बावजूद इस फैसले के लिए मोधी सरकार की संसद के भीतर बाहर आलोचना की थी कि कई कॉंग्रेसी नेताओं ने पार्टी की अधिकारिक लाइन से अलग लाइन ली थी भले ही दिग विजय सिंग और कुछ अन्य लोग अनुच्छेद 370 की बापसी का सपना देखें लेकिन हकीकत यही है कि अब उसकी बहाली संभव नहीं यह ठीक है कि फारुक अब्दुल्ला ने दिग विजय सिंग को धन्यवाद देने मैं देर नहीं की लेकिन फेद भाव को बड़ावा देने अलगाव की भावना पैदा करने और आतंक बाद को हवा देने बाले अनुच्छेद 370 की बहाली की बातों को देश कभी सुईकार नहीं कर सकता इस अनुच्छेद की बहाली की उम्मीद करने बाले एक तरह से दिवासवपने ही देख रहे हैं यदि अनुच्छेद 370 के मामले में कॉंग्रेस दिग बिजय सिंग के साथ खड़ी होती है तो वह अपनी बची खुची राजनीतिक हैसियत को और कमजोर करने का ही काम करेगी समझना कठिन है कि कॉंग्रेसी नेता रह रहकर ऐसे बयान क्यूं देते रहते हैं जो देश बिरोधी तागतों के मन की मुराद पूरी करते हैं इस मामले में दिग बिजय सिंग का कोई जोड नहीं वह कभी आतंकी सरगना उसामा बिल्लादैन को सम्मान पूर्वक संबोधित करते हैं कभी जाकिर नाइज जैसे उनमादी तत्तु के साथ मंच साजा करते हैं और कभी मुंबई हमले को आर एसेस की साजिस बताते हैं उन्हें यह एसास हो जाए तो बहतर है कि उन्होंने 370 की बहाली की बात करके देश का अहित ही किया है